जी हाँ दोस्तों, अभी भी हरियाणा से एक और सबसे बड़ी खबर सामने निकल कर आ रही है, जो कि हरियाणा सरकार ने बुजुर्गों का किया दिल खुश, पेंशन पर बड़ा फैसला। बुजुर्गों के लिए उनकी पेंशन ही सहारा है, जो जॉब के बाद भी उन्हें आर्थिक रूप से मजबूत बनाए रखती है। ऐसे में गौरतलब है कि हरियाणा में समय समय पर सामाजिक पेंशन में बढ़ोतरी की गई है। पिछले सात सालों के आंकड़ों को देखा जाए तो हरियाणा में पेंशन ढाई गुना बढ़ोतरी की गई है। साल 2013 से 14 में जहां एक हज़ार रुपये पेंशन मिलती थी, वहीं अब ये इस साल 2020 से 21 में बढ़कर पच्चीस सौ रुपये पेंशन हो गई है। इस हिसाब से अन्य राज्यों की तुलना में हरियाणा में पेंशन को लेकर बुजुर्ग खास तौर पे खुश हैं। दूसरे जगहों की बात की जाए तो पंजाब में बुजुर्गों को पंद्रह सौ रुपये और दिल्ली में करीब दो हज़ार रुपये पेंशन मिलती है। हरियाणा सरकार ने फैसला लिया है कि अब बुजुर्गों को बिना आवेदन किए ही पेंशन का लाभ प्रदान किया जाएगा। हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने मंगलवार को इस बारे में अहम जानकारी दी है। उन्होंने बताया है कि राज्य में किसी भी पति पत्नी की आय दो लाख रुपए से कम है और उनकी उम्र साठ साल हो गई है तो उनकी पेंशन बिना कोई आवेदन फॉर्म भरे ही शुरू हो जाएगी। बता दें कि हरियाणा सरकार बुजुर्गों के लिए समय समय पर अच्छे फैसले ले चुकी है। हरियाणा में पिछले सात सालों से सामाजिक पेंशन में ढाई गुना बढ़ोतरी की गई है। इसके अलावा पेंशन धारकों की संख्या 2015 के मुकाबले दो गुना हो गई है। तो दोस्तों जुड़े रहे आप सभी लोग हमारे साथ, हमारे वीडियो को अंत तक देखें। हम आप लोगों को हरियाणा की एक से बढ़ के एक खबर बताते रहेंगे।